अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, आज का हमारा हैंडराइटिंग का सातवां दिन है। आपने लाइंस की बहुत अच्छे से प्रैक्टिस कर लिए होंगे और अभी भी करना है आपको, क्योंकि हम बहुत फास्ट जा रहे हैं, लाइन को उतना वक्त नहीं दिए हमने, आपको देना है। उसके बाद हमने हुरूफ़ तहजी में अ, ब, प, त, ट, स, ज, च, ह, ख, उसके बाद सीन, शीन, स्वाद, ज़्वाद, नून, लाम, रा, ज़ा, दाल, ज़ाल, व, इन सारे हुर्फ़ों की प्रैक्टिस हमने कर लिए हैं पिछले कुछ वीडियोस में, आपने देखे होंगे। अभी भी अगर कोई नए बच्चे ज्वाइन हुए हैं क्लास में तो आप पिछली जो हमारे लिंक्स हैं उनको ओपन कीजिए। अगर आपको लिंक्स नहीं है आपके पास तो आप सब्सक्राइब कीजिए, हमारे चैनल पे सभी लिंक्स मौजूद है। फिर भी अगर आपको कुछ डिफ़िकल्टी है, हम, आप हमारे पर्सनल नंबर पे भी मैसेज कर सकते हैं, हम आपको सभी लिंक प्रोवाइड कर देंगे। तो पहले आपको उन लिंक को देखना है, उसके बाद उसकी प्रैक्टिस करना है, फिर आगे चलना है। ठीक है, चलिए अब जो हमारा ग्रुप है, इन हुर्फ़ों के आपने अच्छे से प्रैक्टिस कर लिए होंगे माज़रत के साथ कि आपके होमवर्क अभी हमने चेक किए हैं, जितने होमवर्क हमारे पास आ चुके हैं हमने चेक किए हैं, मगर हमने पर्सनली आपको रिप्लाई नहीं दिए हैं। कुछ साइक्लोन की वजह से, नेटवर्क प्रॉब्लम की वजह से हम आपसे राब्ते में नहीं रह सके, कोई बात नहीं, मगर हम आपको ज़रूर रिप्लाई करेंगे। तो आज देखते हैं हम क यानी कबूतर का क, वो वाला ग्रुप। तो चलिए देखते हैं हम उसको किस तरह से लिखना है। देखिए इसमें जो है, अच्छा मैं हुर्फ़ों की जसामत ज़रा बड़ी ले रही हूँ तो आप समझ लीजिए, मैं आपको दो लाइन में किस तरह से लिखना है ये भी बता दूँगी। अब मेरे होनहार बच्चे भी इसका उसूल बता सकते हैं कि हमने किन लाइनों का इस्तेमाल किया था इसमें। देखिए बच्चों, यहाँ से यहाँ तक जो है वो लाइन नंबर तीन इस्तेमाल हुई है, लाइन नंबर तीन। उसके बाद यहाँ से यहाँ तक पूरी लाइन नंबर एक इस्तेमाल होती है और यहाँ से जो है वो लाइन नंबर दो इस्तेमाल होती है। फिर वापस जैसे कि हम ब, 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 प, त, इनमें लाइन नंबर एक का इस्तेमाल यहाँ पर किए थे, बिल्कुल इसी तरह से यहाँ पर भी हमको लाइन नंबर एक लाना है। ठीक है, अब वापस से देखिए, यहाँ पर देखते हैं हम दूसरी जगह पे।
लाइन नंबर एक की प्रैक्टिस बच्चों बहुत अच्छे से कर लो, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होने वाली है और जैसे हमारी उर्दू के हुर्फ़ हुर्फ ख़त्म हो जाएंगे हम फ़ौरन इंग्लिश की तरफ जाने वाले हैं। और लाइन नंबर एक का काम टोटली इंग्लिश में बहुत ज़्यादा लाइन नंबर एक ही यूज़ होने वाली है, इसलिए उसकी प्रैक्टिस ज़्यादा से ज़्यादा करते रहिए। तो दो लाइनों के बीच में आपको कितना फासला इस्तेमाल करते हुए इसको किस तरह से लिखना है क को, ये देखेंगे हम। देखिए ये हमारा दो लाइनों का फासला हंड्रेड परसेंट। क जो है बच्चों उसकी जो लाइन नंबर एक है वो आपको पूरे हंड्रेड परसेंट में से लिखनी है, पूरे हंड्रेड परसेंट में से। फिर लाइन नंबर दो पे आ गए हम और लाइन नंबर एक ये छोटी सी, मगर लाइन नंबर तीन जो है वो ऊपर की लाइन के ट्वेंटी फाइव परसेंट में से शुरू हो जाएंगी। अब बहुत सारे बच्चों को ये भी कंफ्यूजन होती है कि ट्वेंटी फाइव परसेंट लिए मैडम तो यहाँ से होगा यहाँ से होगा, ठीक है। उनके लिए एकदम इजी ट्रिक अगर मैं बताऊँ तो आप लाइन नंबर एक जो अलिफ लिखते ऊपर से थोड़ी जगह छोड़ के नीचे से थोड़ी जगह छोड़ के, ठीक है, उस तरह से अलिफ लिख लिया हमने, यह हमारा पहला उसूल हो गया। फिर लाइन नंबर दो हमने ले लिए, उसके बाद लाइन नंबर एक ले लिए, ठीक है। उसके बाद ऊपर से ट्वेंटी फाइव परसेंट में से यहाँ नीचे हम लाइन नंबर तीन को लेकर आ गए। देखिए वापस से एक बार, ये अलिफ वाली लाइन, लाइन नंबर एक, उसके बाद लाइन नंबर दो और ये आएंगे हमारी लाइन नंबर तीन। अच्छा, अब एक बात जहन में रखना है आपको कि ये जो लाइन नंबर तीन हमारी ऊपर की लाइन में गई है, यहाँ पे इतने फासले में गई है बराबर से, तो ध्यान में रखिए कि ये लाइन जो लाइन नंबर तीन आपने ऊपर के लाइन में लिए है उसका फासला कहीं थर्टी परसेंट फिफ्टी परसेंट में न जाए, इसका आपको ध्यान रखना है कि लाइन नंबर तीन ऊपर की लाइन में ट्वेंटी फाइव परसेंट ही होनी चाहिए, उससे ज़्यादा नहीं, ठीक है। उसके बाद हाँ ग, तो ग लिखते हुए भी आपको उसूल तो वही रहेंगे क्योंकि उसमें ज़्यादा फर्क नहीं है, सिर्फ लाइन नंबर तीन क्या होंगी, डबल आ जाएंगी। अब जो लाइन नंबर तीन डबल लिखनी है हमको तो वो किस तरह से लिखेंगे, तो जहाँ से आपने लाइन नंबर तीन ये पहली वाली ली है वहीं से आपको लाइन नंबर तीन दूसरी वाली भी लेनी है और उतनी ही लेनी है, उसी साइज में लेनी है, ना बड़ी ना छोटी। देखिए वापस से ये हमने ले लिए, ठीक है। अब इसमें होने वाली गलतियां देखते हैं हम, क्या आप इसमें गलतियां किस तरह से करेंगे, जो मतलब मैक्सिमम हम लोग हैंड राइटिंग या रिटन वर्क में करते हैं तो वो क्या गलतियां क्या होती है। या तो हम इस तरह से डायरेक्ट क लिख देते हैं। या तो फिर आप अगर इस तरह से डायरेक्ट लिखते हैं तो वो तो टोटली गलत ही है। आप सोचेंगे कि हम उसूलों का इस्तेमाल करके भी डायरेक्ट लिख सकते हैं इस तरह से, ये भी गलत हो जाएगा। आपको बार-बार हर हुर्फ के लिए पेन को रुकाना है, क्योंकि हम फ़िलहाल सीख रहे, तो आपको पेन रुकाना ही है और फिर उसूल को देखना है, फिर आपका पेन चलेगा। तो यानी आपको यहाँ से यहाँ तक पहले, यानी पहले ये लाइन हमने खींचे तो आपको यही लाइन पहले खींचनी, यहाँ पर न जाए आप पहले, ठीक है। दूसरी गलती आप ये करेंगे कि हो सकता है ये हमारी यहाँ पर आ जाए, लाइन नंबर 3 बहुत ज़्यादा ऊपर हो जाए, ये भी गलत हो जाएगा। या फिर लाइन नंबर 1 कुछ ज़्यादा ही ऊपर आ जाएंगी तो ये भी गलत हो जाएगा, इसका भी ज़रा ध्यान रखें। और ये देखिए यहाँ पे ये जो है लाइन नंबर 1, यानी एक ही आनी है, यहाँ पर आप लाइन नंबर 4 भी ना करें और 3 भी ना करें, तो इस बात का ख्याल रखें। दूसरी बात ये कि ग लिखते वक्त मैक्सिमम होने वाली गलतियाँ देखते हैं हम। अच्छा, <clears throat> कुछ गलतियाँ जो कॉमन होती है, जैसे ये, ये यहाँ पर गैप छोड़ के, तो ये गलतियाँ भी न करें आप। हम गलतियाँ आपको इसलिए बता रहे हैं क्योंकि जब हमें पता चलेगा कि ये हमारी गलती है तो वापस से हम ये गलती नहीं करेंगे, इसलिए हम आपको बार-बार गलती के बारे में बता रहे हैं। दूसरी बात ये, ये देखिए अब ये जो है हमारी लाइन नंबर 3 वो लाइन नंबर 1 से थोड़ा आगे हो गई, ये भी हमारा गलत मेथड है, आप इस तरह से भी नहीं लिखेंगे। देखिए सिर्फ क और ग लिखने में हमारे बहुत सारे मिस्टेक हो रहे, आपको इन मिस्टेक को नहीं करना है। बस आप जब ये मिस्टेक को नहीं करेंगे तो ऑटोमेटिकली आप इन उसूलों के तहत ही लिखेंगे, ये हमारा पूरा यकीन है, ठीक है। चलिए उसके बाद अब हम देखते हैं इनको लफ्ज़ों में किस तरह से लिखेंगे। तो अब हम हुर्फों में इसको लफ्ज़ों में किस तरह से लिखेंगे वो देखते हैं। जैसे सबसे पहला है पाक। अब ये प हमारा समझो यहाँ पे हमने बड़ी लिपि से लिख रहे हैं तो समझो कि यह हमारा 100% में पा, पा लिखा गया है, तो वैसे ही काफ आएगा या कबूतर का क आएगा, ये पाक, ठीक है। उसके बाद जैसे अदरक है, देखिए अ जो है ये हमारी लाइन नंबर 3 जो है अ, अ से थोड़ी सी बड़ी रहेंगी क्योंकि अ 100% में आएगा और हमारी लाइन नंबर 3 100% से ऊपर रहेंगी थोड़ी, यानी ऊपर की लाइन में जाएंगी, ठीक है। उसके बाद आग है, फिर खाक है, ख हमने आपको बताए थे हंड्रेड परसेंट में लिखने का शुरू करना है उसको, फिर नीचे आएंगे, फिर उसके बाद उसको अ लगाएंगे, खाक हो गया। उसके बाद कबूतर है। देखिए लाइन, अ, उर्दू के जो लफ्ज़ होते हैं वो लाइन नंबर तीन में लिखे जाते हैं, क फिर ब व, कबूतर। लोग, लोग आ गया। चलिए देखते हैं अभी हम पेन का इस्तेमाल करके दो लाइनों के बीच में हम किस तरह से लिखते हैं, क्योंकि सबसे इम्पोर्टेंट तो हमारे लिए यही है, क्योंकि हम जो राइटिंग सीख रहे हैं वो हमारी डेली राइटिंग है। जो हम नोटबुक में देखते हैं, हमारी टेक्स्ट बुक में जो राइटिंग होती है, जब आप इन तमाम उसूलों को फॉलो करते हुए लिखेंगे तब आपके हैंड राइटिंग में और टेक्स्ट बुक के हैंड राइटिंग में बहुत ही कम या ना के बराबर फ़र्क रहेगा। ठीक है, चलिए देखते हैं दो लाइनों के बीच में किस तरह से लिखा जाए। जैसे पाक लिखे हमने, हमने आपको बताए थे अ जो है ऊपर से थोड़ा फासला छोड़ के, नीचे से थोड़ा फासला छोड़ के, ये पाक। अच्छा, नुक्तों की बात हमारे जहन में रखनी है आपने कि नुक्ते नुक्तों की तरह ही देने हैं। ये पाक हो गया। फिर उसके बाद है अदरक, आग है, उसके बाद जग है। देखिए लाइन नंबर तीन यहाँ दो हुर्फों में भी आती है, जैसे ये ज है हमारा ऊपर आ गया और ग हमारा नीचे आ गया। बिल्कुल उसी तरह से दूसरे वर्ड भी हम देखेंगे। नाग है, उसके बाद सड़क है, उसके बाद तक, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होने वाले हैं लफ्ज़, इसलिए हमने इनको ही इस्तेमाल किए हैं। अच्छा, कबूतर हमने लिखे थे, देखिए ये क, ये ब और ये व, कबू और ये तर, कबूतर। कबूतर फिर से एक बार यहाँ पर देखेंगे हम, वहाँ पे थोड़े इंक के डॉट है इसके लिए, ठीक है। क फिर ब फिर व, कबूतर। देखिए ये व जो है वो बहुत बार इस्तेमाल होता है दूसरे हुर्फों के साथ में। उस वक्त क्या करना है आपको, इसको कम अज़ कम फिफ्टी परसेंट तक लाना है व को, यानी जो भी ऊपर की जो हुर्फे हैं उनको फिफ्टी परसेंट तक ख़त्म करके हमको व को शुरू करना है फिफ्टी परसेंट में। इस बात का ख्याल रखेंगे। ऐसे जैसे ही हम लिखना शुरू कर देंगे, अल्फाज हम वापस से सीखने वाले हैं। अल्फाज फ़िलहाल हम नहीं सिखा रहे, हम सिर्फ बता रहे हैं आपको, क्योंकि आपको कन्फ्यूज़न बहुत रहती है बच्चों को कि किस तरह लिखा जाएगा हंड्रेड परसेंट में, ट्वेंटी परसेंट में, इसलिए हम आपको बता देते हैं कि अल्फाज लिखने के जो उसूल है हम आगे आपको बताएंगे। तो इसके बाद हम चलते हैं अभी होमवर्क की तरफ।